Managerial function of HR manager means HR manager के क्या मैनेजरियल फंक्शन होते हैं हम इस वीडियो में जानेंगे। So basically there are four functions of HR manager: planning, organising, directing and controlling. अब हम वन बाय वन करके इसके बारे में डीपली पढ़ते हैं। प्लानिंग, अगर हम बेसिक सा मतलब जानें प्लानिंग का, तो प्लानिंग का मतलब होता है where we are and where we want to be, यानी कि एट प्रेजेंट हम कहाँ पर हैं एंड हमें फ्यूचर में कहाँ पर जाना है। तो ऐसी जो हमारे Hr manager होता है वो फ्यूचर की प्लानिंग करके चलता है कि हमारी अभी ऑर्गेनाइजेशन में अगर हमें प्रोजेक्ट्स मिल रहे हैं तो क्या हमें और एम्प्लॉयज़ की नीड होगी, एंड अगर हमें उनकी नीड होगी तो हमें टोटल कितने एम्प्लॉयज़ की नीड होगी, ठीक है। एंड जो हमारे Hr manager होता है वो हमारे सारे डाटा के एनालाइज करता है, उनको कलेक्ट करता है, उनको एनालाइज करता है, आइडेंटिफाई करता है कि हमें फ्यूचर में किस किस चीज़ की नीड होने वाली है हमारी ऑर्गेनाइजेशन को, फिर उसके अकॉर्डिंग हमारा Hr manager प्लानिंग करता है। नाउ ऑर्गेनाइजिंग, ऑर्गेनाइजिंग का बेसिकली मतलब है टास्क को एलोकेट करना एम्प्लॉयज़ के बीच में। हर एक एम्प्लॉयज़ के पास अपनी खुद की अलग सी नॉलेज होती है, स्किल्स होती है। तो जो हमारे Hr manager होता है वो एम्प्लॉयज़ की स्किल के बेस पे एंड उनकी नॉलेज के बेस पे उन्हें उनके अकॉर्डिंग टास्क प्रोवाइड करते हैं, और ताकि जो हमारा ऑर्गेनाइजेशन का गोल है, कॉमन गोल जो है हमारी ऑर्गेनाइजेशन का, वो भी अचीव हो सके, हमारी ऑर्गेनाइजेशन के जितने भी objectives हैं उनको ईजिली अचीव करा जा सके। इसलिए जो हमारे Hr manager होता है वो सही टास्क को, सही काम को, सही एम्प्लॉय को डेडिकेट करता है, उसको देता है करने के लिए। नाउ हमारा थर्ड फंक्शन होता है डायरेक्टिंग। डायरेक्टिंग में क्या होता है, जो हमारा Hr manager होता है वो एम्प्लॉयज़ को गाइड करता है, उनको कमांड्स देता है, ठीक है। एंड इसके अंदर हमारा Hr manager उनको मोटिवेशन भी प्रोवाइड करता है ताकि हमारे जो एम्प्लॉयज़ हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा आउटपुट दे सके अपनी ऑर्गेनाइजेशन में, ताकि जो हमारा प्रॉफिट है वो भी मैक्सिमाइज़ हो और जो आउटपुट आ रहा है एम्प्लॉयज़ का वो भी मैक्सिमम लेवल पे उनका आउटपुट आए। इसके अंदर Hr manager उन्हें गाइड करते हैं, एम्प्लॉयज़ को उन्हें गाइडलाइंस देते हैं, उन्हें सब चीज़ें बताते हैं, उनको एक प्रॉपर गाइडलाइंस प्रोवाइड करते हैं। नाउ लास्ट फंक्शन है कंट्रोलिंग। कंट्रोलिंग में जो Hr manager होता है वो परफॉर्मेंस को इवैल्यूएट करता है, चेक करता है जो हमारी एक्चुअल परफॉर्मेंस हुई है और जो हमने प्लान्ड परफॉर्मेंस करी थी उसके बीच में कितना गैप है, कितना डिफरेंस है, क्या हमारी जो प्लान्ड परफॉर्मेंस है वो एक्चुअल परफॉर्मेंस के बिल्कुल करीब है या फिर नहीं है, क्या हम अपने जो भी objectives करे थे हम उन objectives को अचीव कर पाए हैं या नहीं कर पाए, ये सब चीज़ें हमारा Hr manager कंट्रोलिंग में देखता है। एंड अगर हमारा actual performance and plan performance के बीच में गैप है तो उस गैप को कैसे फुलफिल करा जा सके, ये हमारा Hr manager देखता है।
जो हमारा hrmanager है वो जो हमारे एम्प्लॉयज़ हैं उनकी परफॉर्मेंस को चेक करता है, उनको वेरीफाई करता है और फिर उसके बाद वो हमारे गोल से उनको कंपेयर करता है कि अगर किसी एम्प्लॉय ने अच्छी परफॉर्मेंस करी है तो उसको प्रमोशन देता है, उसको और ज़्यादा मोटिवेट करता है ताकि वो और ज़्यादा अच्छा परफॉर्म करे। एंड अगर किसी एम्प्लॉय ने अच्छी परफॉर्मेंस नहीं करी, बहुत ही ज़्यादा बेकार परफॉर्मेंस करी है तो उसको डीमोशन देता है, उसको प्रमोट नहीं करता, उसको डीमोटिवेट भी नहीं करता, उसको मोटिवेशन देता है, उसके साथ थोड़ा स्ट्रिक्ट होता है ताकि नेक्स्ट टाइम से वो भी अच्छी परफॉर्मेंस कर सके। That's it for the video. Thank you so much.